My dear IAS PCS aspirants, मैं doctor Anand Pradikshit, retired from IAS equivalent rank, इस निःशुल्क चैनल पर टिप्स के वीडियोस में आपके सामने मुखातिब हूँ। बहुत से लोग इतना ज़्यादा सिलेबस से स्टिक करते हैं कि वो फेल हो जाते हैं। मैं सेकंड पेपर के कुछ टॉपिक आपको बता रहा हूँ। ये टॉपिक किस सिलेबस में है आप खुद पता लगा लीजिए, ये सिलेबस में है ही नहीं। एग्जैक्टली UPSC का सेकंड पेपर 2019 का जीएस का मैं टॉपिक पढ़ रहा हूँ। देखिए, आप इसको सामान्य अध्ययन के तौर पर लेते हैं। सिलेबस यही कहता है कि जो कुछ चारों तरफ हो रहा है, current national and international affairs, ये इतना वाइड टॉपिक है कि इतिहास भूगोल संविधान में नहीं बांटा जा सकता। और संविधान का जो टॉपिक है वो संविधान की किताबों में नहीं मिलेगा। ये चुनौती और गारंटी है। ये मैं पढ़ाता हूँ, पेड ऐप क्लासेस में पढ़ाता हूँ। ये चीज़ ए फोर में भी नहीं पढ़ाई जाती है, ये चीज़ ए वन में पढ़ाई जाती है, ए टू में पढ़ाई जाती है निश्चित रूप से, क्योंकि ये बहुत विस्तार की चीज़ है। ए फोर में इस फ्री वीडियो वाले जो चैनल से बहुत ज़्यादा दिया जाता है, लेकिन बहुत विस्तार की चीज़ है। यहाँ पर आपको प्रश्न बताया जा रहा है, वहाँ पर आपको हिंट बताया जाएगा ए फोर में, लेकिन ए वन में आपको विस्तार से लिखाया जाता है कि एग्जैक्टली क्या लिखना है, फिर आपको किसी पुस्तक की ज़रूरत नहीं है। अब आप देखिए, केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण जिसकी स्थापना केंद्रीय सरकार के कर्मचारियों द्वारा या उनके विरुद्ध शिकायतों और परिवादों के निवारण हेतु की गई थी, आजकल एक स्वतंत्र न्यायिक प्राधिकरण के रूप में अपनी शक्तियों का प्रयोग कर रहा है। व्याख्या कीजिए। The Central Administrative Tribunal which was established for redressal of grievances and complaints by or against central government employees nowadays exercising its powers as an independent judicial authority. अब ये संविधान की चीज़ नहीं है। आप डी डी बसु पढ़ लीजिए, जे एन पांडे पढ़ लीजिए, जो बहुत बड़ी किताब है। सुभाष कश्यप का मैं तो शब्द ही नहीं है, और प्रतियोगिता दर्पण के एक्स्ट्रा इश्यू में और संविधान की तमाम किताबों में, और वो आपकी जो महान पॉलिटी बाई लक्ष्मीकांत, इनमें कुछ नहीं है ही नहीं। तो फिर ये कहाँ मिलेगा? ये मेरे पास मिलेगा, क्योंकि केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण की तरह ही राज्य प्रशासनिक अधिकरण होता है, सेट और कैट। उसमें मैंने रिप्रेजेंट किया है गवर्नमेंट को, डेढ़ साल तक मेरी पोस्टिंग थी वहाँ पर, assistant commissioner and state representative के तौर पर।
सेल्स टैक्स ट्रिब्यूनल में भी पोस्टिंग रही है पाँच छः साल। सुप्रीम कोर्ट में भी रिप्रेजेंट किया है मैंने, स्टेट रिप्रेजेंटेटिव हाई कोर्ट में भी किया है और ट्रिब्यूनल्स में भी किया है। एक्चुअली ये ट्रिब्यूनल्स जो हैं, मैं आपको हिंट बता दे रहा हूँ, ये ट्रिब्यूनल्स जो हैं, ये एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल सरकारी अधिकारियों कर्मचारियों के ऊपर जब कोई प्रशासनिक कार्रवाई होती है, ध्यान से सुना, पुस्तक में नहीं है कहीं, कि जब सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़, अधिकारी कर्मचारियों के ऊपर सरकार जब कोई कार्यवाही करती है, उन्हें कोई दंड देती है, तो उस दंड से निजात पाने के लिए वो अपील करते हैं, स्टेट एम्प्लॉयज़ करते हैं स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल में, सेट में, और केंद्रीय कर्मचारी, आईएएस अधिकारी, आईपीएस, पीसीएस, सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ वो जाते हैं कैट में, सीएटी, <clears throat> वहाँ जाते हैं, वहाँ उनकी सुनवाई होती है। अगर वो वहाँ से नहीं न्याय पाते हैं तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के रास्ते खोले। इस प्राधिकरण के बारे में अगर आपको मिलेगा कहीं तो एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ की किताबों में मिलेगा, संविधान नहीं मिलेगा। एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ जीएस के सिलेबस में कहीं नहीं है। जो लोग पब्लिक एड नहीं लेना चाहते उनको मैं बता रहा हूँ, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के फर्स्ट पेपर में एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ पूरा चैप्टर है, और जब मैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ाता हूँ तो इसको विस्तार से पढ़ाता हूँ, क्योंकि ये एक तो सिलेबस में है पूरा। दूसरी बात यह है कि वो ये भी जो है एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ की पुस्तक जय जयराम उपाध्याय की काफ़ी अच्छी हिंदी में, इंग्लिश में भी है। ऐसे एक और आलिया बुक डिपो की है। मैं दो ही किताबों को रेफरेंस देता हूँ, ज़्यादातर बहुत सारी किताबें हैं मेरे पास तो बहुत है, मैं आप लोगों के हिसाब से दो बताता हूँ। लेकिन उसमें ये बात नहीं समझाई है कि आजकल एक स्वतंत्र न्यायिक प्राधिकरण के रूप में बन गया है। तो स्वतंत्र न्यायिक प्राधिकरण के रूप में क्या बन गया है, ये बात भी पुस्तकों से रह जाती है, और ये बात सिर्फ मैं बता सकता हूँ, कोई भी अधिकारी बता देगा, मेरा मतलब ये नहीं है। लेकिन एक नंबर से फेल गुरुजी कभी नहीं बता पाएंगे। मैं जो हिंट बता रहा हूँ वो हिंट भी गुरुजी की समझ में नहीं आएगा, जो एक नंबर से हर बार फेल हो गए। वो हिंट ये है कि प्राधिकरण जो होता है, सेंट्रल और स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स जो होते हैं, वो अधिकारियों को दंड देने के मामले में जब दंड अधिकतम सीमा पर पहुंचता है, दंड नहीं, दंड की अपील, अगर एक अधिकारी को दंड दिया गया, वो एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल में पहुंचा, ट्रिब्यूनल के बाद जो है फिर आ, उसके बाद जो है वो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट गया, वहाँ से हार गया, सब कुछ हुआ। अब वो फाइनली राष्ट्रपति के पास, सेंट्रल है अगर तो, स्टेट है तो गवर्नर के पास क्षमादान याचिका देता है, तब वो राय लेते हैं लोक सेवा आयोग की और एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल की।
ये प्रैक्टिकल है, वहाँ राय लेते हैं। यहाँ भी वो स्वतंत्र न्यायिक प्राधिकरण के रूप में नहीं है, इंडिपेंडेंट जुडिशरी के रूप में नहीं है, लेकिन तमाम सारी जांचें आजकल आईएएस अफसरों के खिलाफ सौंप दी जाती हैं, जिसमें ये एक स्वतंत्र आयोग की तरह काम करते हैं। स्टेट वाला नहीं कर रहा अभी, सेंट्रल वाला कर रहा है। इतना हिस्सा करंट अफेयर है, ये हिस्सा किताबों में नहीं है, ये करंट अफेयर है और आज से नहीं है, जाने किस ज़माने से। मुझे तो तब से पता है जब से मैं इनके केसेस को हैंडल कर रहा हूँ। स्टेट रिप्रेजेंटेटिव जो पद होता है वो एक वकील जैसा पद होता है, सरकारी वकील जैसा। तो जो अनुभवी अधिकारी होते हैं, जिनकी निष्ठा सिद्ध होती है, इंटेग्रिटी जिनकी बिल्कुल परफेक्ट होती है, उन्हीं को ये पद दिया जाता है। मैं इस पदों पर रह चुका हूँ। अब ये प्रश्न आया हुआ है, अब ये सोचिए ये सिलेबस में आपको कहाँ मिलेगा। बहुत से लोग होते हैं, आपने ये बताया था, ये तो सिलेबस में कहीं है ही नहीं। अभी मैं इस चैनल पे यही से परेशान हो गया सबसे ज़्यादा। मैं आपको वो सब बता रहा हूँ जो आपके बहुत काम का है, लेकिन कमेंट्स या मैं क्या कहूँ, गालियाँ मिल रही हैं इस बात के लिए कि आप हमारा टाइम वेस्ट कर रहे हैं। इन मूर्खों को कोई क्या कहे, इन मूर्खों ने कुछ अच्छे बच्चों का नुकसान किया है। ए फोर बैच में आइए, आपको सब कुछ मिलेगा, सारी जानकारी मिलेगी, हर प्रकार से मिलेगी। तमाम सारे प्रश्न ऐसे हैं, 2019 का ये ज़रा क्वेश्चन पेपर पढ़ लीजिए और ये एक बार कम से कम ये निकाल लीजिए कि सिलेबस में कहाँ। इसमें पाँच छः प्रश्न ऐसे हैं कि जो सिलेबस में नहीं मिलेंगे। धर्मनिरपेक्षता को भारत के संविधान के उपागम से फ्रांस क्या सीख सकता है, पांचवा question, what can France learn from Indian constitution approach to secularism. आप फ्रांस का संविधान पढ़ लीजिए पूरा, सर फोड़ लीजिए, कुछ नहीं पड़ता। सर फोड़ नहीं है, फ्रांस का संविधान पढ़ने से आपको कुछ नहीं मिलेगा। बहुत सारे विद्वान लोग सोचेंगे चलो स-, स-, फ्रांस का संविधान पढ़ लेते हैं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से कंपेयर कर लेते हैं। नो, नहीं होने वाला है। हमारी धर्मनिरपेक्षता पे हमारे संविधान में कुछ है ही नहीं। कहाँ लिखा हुआ है? प्रेमबिल में लिखा हुआ है कि सेकुलर है, लेकिन सेकुलरिज्म की परिभाषा कहाँ है? इसको मैं विस्तार से ए वन बैच में पढ़ाता हूँ। ए फोर बैच में मैं इसका परिचय देता हूँ और हिंट दे देता हूँ पूरी तरह से। I am sorry मैं यहाँ नहीं दे पाता, क्योंकि यहाँ पर वो कदर नहीं की आप लोगों ने जो करनी चाहिए थी। Thank you. आज का ए फोर बैच का टॉपिक है, आज का विषय है निर्धनता और भूख। ए फोर बैच में भी जो कुछ दूंगा सब सिलेबस से जुड़ा होगा, लेकिन फुल सिलेबस कवर नहीं होगा और सिलेबस से एक्स्ट्रा टॉपिक्स नहीं कवर होंगे, यानी कि वो टॉपिक्स जो सिलेबस से ना होते हुए एग्जाम में आते हैं, उनके लिए तो डेढ़ लाख का बैच ज्वाइन करना पड़ेगा। उस बैच की तरफ सोचिए अगर आपको वास्तव में निकलना है तो।
और कम से कम जो आपको मिल रहा था उससे डेढ़ गुना ज़्यादा मिल रहा है उस ए फोर बैच में जो मात्र ग्यारह हज़ार रुपये का है, उसको ज्वाइन करने के बाद सोचिए। मैं मार्केटिंग कर रहा हूँ, ऑफकोर्स कर रहा हूँ, मेरा प्रोडक्ट है, मैं नहीं करूँगा तो कौन करेगा? बाबा रामदेव थोड़ी करेंगे मेरे प्रोडक्ट की मार्केटिंग, वो अपने की कर रहे हैं, मैं अपने की कर रहा हूँ। एम डी एच वाले दादाजी अपने मार्केटिंग कर रहे हैं, मैं अपनी कर रहा हूँ, that's all. इसमें बुरा क्या है? ये कदर तो आपको करनी चाहिए थी। जितना आप अपलॉड करते, जितना आप ताली बजा के स्वागत करते, जितना आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर बढ़ाते, जितना ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स बढ़ाते, जितना ज़्यादा से ज़्यादा सम्मान देते इन वीडियोस को, उतना ही ज़्यादा से ज़्यादा मैं free देता, लुटा देता सब कुछ, एकदम सब कुछ इतना ज़्यादा free देता कि हो सकता है मैं पेड बैच ही बंद कर देता, टोटल दे देता। लेकिन आप तो, आप लोगों में से तो कुछ लोग पूछते हैं आप कब मरोगे जब हमारे पेड बैच के सारे वीडियो free हो जाएंगे। मैं मानो मेरे मरने से वो ओपन हो जाएंगे। <laughs> ऐसे मूर्खों के बीच में क्या रहा जा सकता है बताइए आप। जो लोग कदर करते हैं उनके लिए भी है, जब इनके व्यूज़ भी ख़त्म हो जाएंगे तो ये भी बंद कर दूंगा चैनल, मुझे कोई समस्या नहीं है। इसलिए अभी समय है। हाँ, वो कमिटेड बैच है, उसमें मेरे मूड स्विंग का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, कोई कुछ भी कहता रहे, ए फोर बैच पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। A one A two A three में तो बने बनाए वीडियो दे दिए, करंट अफेयर रोज़ अपलोड होता है ए वन ए टू में। जिन्हें ये नहीं पता ए वन ए टू क्या है तो WhatsApp कर लें nine eight one zero two five double seven four two पर जान लें। Thank you.